हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग काफी अच्छे हैं और आपकी एग्जाम की प्रिपरेशन भी आपकी बहुत अच्छी तरीके से चल रही होगी। एंड मैं आपका स्वागत करता हूं Commerce ePathshala में। आज का टॉपिक जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख ही गया होगा, आज हम बात करने वाले हैं री RE-REGISTRATION के बारे में। तो ये क्या होता है और अभी आपको क्यों करा लेना चाहिए, मैं आपको बताता हुआ चलूंगा इस वीडियो में। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको सारी जानकारी मिल पाए। कहना चाहूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले मिलती रहे। राइट, तो चलिए देख लेते हैं सबसे पहले मैं क्या बात बताने की कोशिश कर रहा हूँ। आपको मुझे ये बताना है कि जो लास्ट डेट है री RE-REGISTRATION का, आपको यहाँ स्क्रीन पे दिख रहा होगा, जो लास्ट डेट है री RE-REGISTRATION का वो 10 फरवरी का है। 10 फरवरी से पहले आपको अपने सेकेंड ईयर में, अगर आप फर्स्ट ईयर में हो तो आपको सेकेंड ईयर में एडमिशन करा लेना है। अगर आप फर्स्ट ईयर बीकॉम में हो तो आपको सेकेंड ईयर में बीकॉम में एडमिशन कराना है। सेकेंड ईयर बीकॉम में हो तो थर्ड ईयर बीकॉम में एडमिशन कराना है। राइट, अगर आपका एक साल का कोर्स ऑफ स्टडी पूरा हो गया है तो आप सेकेंड ईयर के लिए अपीयर कर सकते हो, आप उसमें एडमिशन करा सकते हो without giving the examination. Suppose आपने जुलाई 2021 में आपने एडमिशन कराया था, नहीं उससे अच्छा एग्जाम्पल होगा कि सपोज आपने जनवरी 2021 में एडमिशन कराया था और आपका दिसंबर 2021 में आप एग्जाम देने वाले थे, आपका एक साल पूरा हो रहा था, लेकिन एग्जाम तो अभी हुए नहीं है, तो हो सकता है आपके मन में आए कि एग्जाम हो जाए उसके बाद मैं एडमिशन कराऊंगा। ऐसा गलती बिल्कुल मत करना। अगर आप एग्जाम खत्म होने की वेट करोगे तो छह महीना ऑलरेडी आपका बर्बाद हो चुका है, हो जाएगा एक्चुअली, ठीक है। आपका जैसे ही एग्जामिनेशन एक साल पूरा हो जाए आपके कोर्स का, आप फटाफट सेकंड ईयर में एडमिशन करा लो, जिसे हम री RE-REGISTRATION कहते हैं। उसका डेट 10 फरवरी तक ऑलरेडी बढ़ा हुआ है, ठीक है ना। यहाँ पे जाकर के आप री रजिस्टर करवाओ खुद को। करवाने के बाद आप जो है नेक्स्ट जो आपका जब भी एग्जाम होगा फर्स्ट ईयर का, आप तब एग्जाम दे देना, और सेकंड ईयर का ठीक एक साल बाद जब जब आप री RE-REGISTRATION करवा रहे हो उसके ठीक एक साल बाद जो है आपका सेकंड ईयर का एग्जाम होता है, तो फिर आप सेकंड ईयर का दे देना। कई लोग क्या करते हैं कि जैसे कि उनका एक साल पूरा हो गया दिसंबर 2021 में, तो वो लोग वेट करते हैं कि मेरा एग्जाम खत्म हो जाए, रिजल्ट आ जाए, फिर करवाएंगे। तो सपोज आपका एग्जाम अगर जनवरी में हो जाता, रिजल्ट आते आते मार्च अप्रैल होते, तो आप एडमिशन कब कराते? जून जुलाई वाले सेशन में। तो छह महीना जो था दिसंबर से लेकर जून तक का, वो आपने एक तरीके से बर्बाद कर दिया, क्योंकि आप जैसे ही सेकंड ईयर में एडमिशन कराओगे, वो जिस डेट पे आप कराओगे वहां से वो एक साल काउंट करेगा, तब आप सेकंड ईयर के एग्जाम में आप अपीयर कर पाओगे। मतलब दो साल का जो आपका कोर्स है वो ढाई साल का हो गया। आप समझ रहे हो मैं आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा हूँ। So it is very important कि आप अपना एडमिशन, भले ही आपने अभी एग्जाम नहीं दिया हो अपना फाइनल एग्जामिनेशन फर्स्ट ईयर या सेकंड ईयर बीकॉम की बात कर रहा हूँ या MCOM 1st Yaer की बात कर रहा हूँ, आप लोग अभी भी एडमिशन करा सकते हो। एडमिशन सेकंड ईयर में करवा लो, फिर एग्जाम देना फर्स्ट ईयर का, फिर जब एक साल हो जाएगा तो फिर सेकंड ईयर का भी आप एग्जाम दे देना, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है। इस वाले लिंक के ऊपर आप क्लिक करोगे तो नीचे में देखो यहाँ पे डिटेल्स आ रही हैं। With the approval of the competent authority the last date for re registration for the January 2022 session has been extended till 10th of February 2022, है ना। तो डिटेल जो है उसको बढ़ा करके, जो डेट है उसको बढ़ा करके जो है 10 फरवरी कर दिया गया है, ठीक है ना। तो ये न्यूज थी जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा था। आप पूछोगे कि सर यहाँ पे तो लिंक है ही नहीं, मैं फिर लिंक में कैसे जाऊं? तो लिंक के लिए मैं आपको बता देता हूं कि आपको करना है कि आपको गूगल पे टाइप करना है री रजिस्ट्रेशन इग्नू। आप जैसे ही इसको टाइप करोगे, सब जो सबसे पहला लिंक देखो खुला है वो है री रजिस्ट्रेशन का। आप इग्नू के वेबसाइट पे जाकर के इसके ऊपर आप जैसे ही क्लिक करोगे ना, ये खुल जाएगा और एक नया वेबसाइट आपके सामने खुलेगा। माफी चाहूंगा अभी ये वेबसाइट शायद किसी कारण से काम नहीं कर रहा है, बट यही तरीका है जिसके जरिए आप अपने चैनल पे, आई मीन आप अपने वेबसाइट पे जा सकते हो। तो ऑनलाइन री रजिस्ट्रेशन के ऊपर आपको क्लिक करना है और जाकर के फिर खुद को रजिस्टर करना है ताकि आप सेकेंड ईयर के लिए आप अपियर कर सको और आपका छह महीने का जो टर्म है वो आपका बर्बाद ना हो, ठीक है। So this is the end of this video. I hope कि आपको ये वीडियो काफी पसंद आया होगा, जहां पे मैंने एक बहुत ही यूजफुल जानकारी आपको दी है कि अगर आप फर्स्ट ईयर में हो, आपने अभी तक अपना एग्जाम नहीं दिया है, फिर भी आप एडमिशन करा लो, क्योंकि इससे आपके छह महीने बचेंगे और आप एग्जामिनेशन भी सही टाइम पे खत्म कर पाओगे, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए एक चीज और मैं बताता चलूं कि हमारे चैनल पे बहुत सारी प्लेलिस्ट अवेलेबल हैं, इग्नू के बीकॉम फर्स्ट ईयर से लेकर के थर्ड ईयर, साथ ही इग्नू के MCOM फर्स्ट ईयर से लेकर के सेकंड ईयर तक की ढेर सारी प्लेलिस्ट है। आपको हमारे चैनल के प्लेलिस्ट वाले ऑप्शन में अगर आप जाओगे तो आपको ढेर सारी प्लेलिस्ट आपको मिलेंगी, जिसको देख करके आप डेफिनेटली एग्जामिनेशन में बहुत ही अच्छे मार्क्स ला पाओगे। आपको करना क्या है मैं आपको बताता चलता हूँ। आपको यूट्यूब पे जाना है सबसे पहले। यूट्यूब की वेबसाइट पे जाने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है Commerce ePathshala. आप जैसे ही Commerce ePathshala सर्च करेंगे हमारा जो चैनल है वो आ जाएगा। ये मैंने सर्च करा, ये देखो हमारा चैनल का नाम सबसे स्टार्टिंग में आ गया, Commerce ePathshala. आप इसके ऊपर क्लिक करोगे, हमारे यहाँ पे तकरीबन 18,000 स्टूडेंट्स हमारे साथ पढ़ चुके हैं, ऑलरेडी पढ़ रहे हैं। तो बहुत ही ट्रस्टेड हमारा वेबसाइट है, बहुत ही ट्रस्टेड हमारा यूट्यूब चैनल है, काफी लोगों की अप्रिसिएशन हमें मिल चुकी है। तो आप हमारे चैनल को पक्का ज्वाइन कीजिए। यहाँ पे देखो IGNOU MCOM first year second year, इसके ऊपर आप जैसे ही क्लिक करोगे आपको इग्नू फर्स्ट ईयर का MCO 1 से लेकर IBO 1 से लेकर के IBO 6 और MCO 1 से लेकर के MCO 7 तक की सारी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएंगी। और हर एक प्लेलिस्ट में मिनिमम 25 वीडियोस हैं जिनको देख करके आप एग्जामिनेशन में बहुत अच्छे मार्क्स आप ला पाओगे। बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है, मैंने आपको बता दिया है ऑलरेडी कैसे आपको पहुंचना है। प्लेलिस्ट वाले ऑप्शन में आपको जाना है, यहाँ पे ढेर सारी आपको ऑलरेडी मिल जाएंगी चीजें, है ना। देखो MCom first year second year, BCom, BCom की अभी एक और बनेगी, जो बीकॉम का जो नया सिलेबस स्टार्ट हुआ है उसके अकॉर्डिंग एक यहाँ पे आप एक और आपको शो करेगा। साथ ही साथ जो इग्नू CBSE के इलेवन ट्वेल्व के स्टूडेंट्स हैं जो एनसीईआरटी के थ्रू पढ़ते हैं उनके लिए भी हमारा प्लेलिस्ट है। यहाँ पे वीडियोस बहुत ज्यादा नहीं है, बट जल्द ही मैं अपलोड करूंगा ज्यादा से ज्यादा, ताकि उनको भी स्टडी करने में कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। तो so this is the end of the video. I hope कि आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज लाइक कमेंट और शेयर करो। मिलते हैं अगले क्लास में, अपना ख्याल रखो, बाय, थैंक यू.